Hello guys, welcome back to another video. आज की वीडियो में बात करेंगे आईटीबीपी में जो हेड कांस्टेबल की वैकेंसी आई है 2022 में, उसके बारे में। इसकी क्वालिफिकेशन ओनली ट्वेल्थ पास है। अगर आपने केवल ट्वेल्थ पास किया है तो इसे अप्लाई कर सकते हो। ऑल ओवर इंडिया की वैकेंसी है, मेल और फीमेल दोनों ही अप्लाई कर सकते हैं। टोटल नंबर ऑफ पोस्ट इसमें 248 है। सैलरी इसकी लेवल फोर की सैलरी होती है, जिसमें पच्चीस हज़ार से इक्यासी हज़ार के लगभग सैलरी आपको मिलती है। तो आज की वीडियो में देखेंगे कि इसमें एज लिमिट कितना है, सिलेबस क्या रहेगा, सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहेगा, एग्ज़ाम पैटर्न क्या रहेगा, नेगेटिव मार्किंग होगी या नहीं, टाइम कितना मिलता है एग्ज़ाम को करने के लिए, इन सभी के बारे में वन बाय वन डिस्कस करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अगर आप चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो इसे सब्सक्राइब कर लेना, गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड अपडेट आपको मिलने लगेगी। यहाँ पर आप देख सकते हो Indo Tibetan border police force ministry of home affairs के अंदर ये आती है और यहाँ पर इसका ये नोटिस जारी किया है। लेवल फोर की वैकेंसी है, यहाँ पर देख सकते हो आप। यहाँ पर इन्होंने बताया है कौन कौन से में कितनी पोस्ट आई है। Head constable combat ministerial direct entry, ये वाली फॉर्म आप भर सकते हो जिसमें 158 वैकेंसी है और यहाँ पर वैकेंसी का डिटेल इन्होंने दिया है। मेल का अलग है, फीमेल का अलग है। इसके बाद अगर आप इसमें आईटीबीपी में अगर ऑलरेडी अगर जॉब कर रहे हैं तो उनके लिए वैकेंसी है, इसकी क्वालिफिकेशन अलग है। हंड्रेड रुपीज़ इसकी फॉर्म का फ़ीस है। एस सी एस टी और जितने भी फीमेल कैटेगरी है उनके लिए फ्री होता है ये। एज लिमिट यहाँ पर देख सकते हो आप, जो डायरेक्ट एंट्री है, जो आप फॉर्म भरोगे अट्ठारह से पच्चीस साल के बीच में इसे अप्लाई कर सकते हो, यानी कि दो एक नाइन्टी नाइनटीन सेवन से एक एक दो हज़ार बाईस के बीच में अगर आप हो तो इसे अप्लाई कर सकते हो। इसके अलावा एस सी एस टी को फाइव इयर्स का एज रिलैक्सेशन मिलता है, तो नाइनटीन नाइन्टी सेवन में माइनस फाइव करोगे तो ये नाइन्टी टू, यानी कि नाइनटीन नाइन्टी टू तक एस सी एस टी वाले अप्लाई कर सकते हैं। और एस सी ओ बी सी को थ्री इयर्स का एज रिलैक्सेशन मिलता है तो वो नाइनटीन नाइन्टी फाइव तक अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पर क्वालिफिकेशन दिया है, ओनली ट्वेल्थ पास चाहिए। इसके अलावा इसमें टाइपिंग टेस्ट भी होगा, तो टाइपिंग स्पीड आपकी अगर आप इंग्लिश में दोगे तो थर्टी फाइव वर्ड पर मिनट चाहिए, और उसके बाद अगर हिंदी में करते हो तो थर्टी वर्ड पर मिनट चाहिए। दोनों में से एक चॉइस आपको करनी होती है, जब फॉर्म भरोगे तो पता चल जाएगा। उसके बाद ये हेड कांस्टेबल जो ऑलरेडी वर्किंग है आईटीबीपी में, उनके लिए उनकी एज पैंतीस साल तक है। क्वालिफिकेशन दोनों की सेम है, एज लिमिट बढ़ जाती है इसमें, ठीक है।
अब बात करते हैं इसका सिलेक्शन प्रोसेस कैसे होता है। सिलेक्शन प्रोसेस में सबसे पहले आपका फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट होगा, पीईटी होगा। उसके बाद फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट होगा जिसमें हाइट, आपकी चेस्ट वगैरह मेज़र कर करी जाती है। उसके बाद रिटन टेस्ट होगा। रिटन टेस्ट पास कर लोगे तो स्किल टेस्ट होगा जिसमें टाइपिंग होगा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा और फाइनल में मेडिकल होगा। इसमें सबसे पहले आपका पीईटी होता है, फिजिकल टेस्ट होता है, उसके बाद आपका रिटन होता है। तो ये नोट करने वाली बात है। अब बात करते हैं फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट में क्या रिक्वायरमेंट है। सबसे पहले आपकी हाइट हाइट जो है 165 सेंटीमीटर होनी चाहिए अगर मेल हो। फीमेल के लिए 155 सेंटीमीटर है और जो एसटी कैंडिडेट हैं उनके लिए आई थिंक 150 सेंटीमीटर है, ठीक है। इतना इसका ये हाइट चाहिए। देखिए जो फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट होगा तो सबसे पहले आपका यहाँ पर देख सकते हो मेल के लिए 1600 मीटर की रेस होगी, साढ़े सात मिनट में कंप्लीट करना पड़ेगा। 11 फीट का लॉन्ग जंप होगा, तीन चांस मिलेगा आपको। साढ़े तीन फीट का हाई जंप होगा, तीन चांस मिलेगा आपको। ये मेल की है। उसके बाद फीमेल की 800 मीटर की रेस होगी, चार मिनट पैंतालीस सेकंड मिलेगा। नौ फीट का लॉन्ग जंप है तीन चांस में और तीन फीट का हाई जंप है तीन चांस में, ठीक है। ये आपका फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट होता है, ठीक है, ये आपको बता दिया। अब बात करते हैं रिटन एग्ज़ाम की। जब आपका फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट हो जाएगा तो उसके बाद फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट होगा जिसमें आपकी हाइट मेज़र करेंगे और चेस्ट को मेज़र करेंगे, ठीक है। उसके बाद रिटन एग्ज़ाम होगा। रिटन एग्ज़ाम में चार सब्जेक्ट आते हैं, general arithmetic, general knowledge, general English और कंप्यूटर। जनरल अर्थमेटिक में तीस क्वेश्चन आएंगे तीस मार्क्स के, जनरल नॉलेज में पच्चीस क्वेश्चन आएंगे पच्चीस मार्क्स के, और उसके बाद जनरल इंग्लिश में थर्टी फाइव क्वेश्चन आएंगे थर्टी मार्क्स के और टेन क्वेश्चन आएंगे टेन मार्क्स के कंप्यूटर में, ठीक है। आपको टाइम इसमें काफ़ी मिलता है, एक सौ अस्सी मिनट यानी कि थ्री आवर का टाइम मिलता है। निगेटिव मार्किंग के बारे में कहीं भी इसमें अभी बताया नहीं गया है। जब भी ऑफिशियल नोटिफिकेशन आ जाएगा आठ तारीख को तो उसमें पता चल जाएगा। इस फॉर्म को आप आठ जून से अप्लाई कर सकते हो, आठ जून से, यानी कि अगले महीने इसका फॉर्म आएगा, ठीक है। आठ जून से, आठ जून से सात जुलाई तक इसका टाइम आपको मिलेगा। एक महीने आप इस फॉर्म को फिल कर सकते हो, ठीक है। तो अभी है टाइम इसका फॉर्म आने में और नोटिफिकेशन भी आ जाएगा तो मैं आपको डिटेल में बता दूंगा। अब बात करते हैं इसका सिलेबस क्या रहेगा। जनरल अर्थमेटिक में सिंप्लीफिकेशन, डेसिमल, फ्रैक्शन, LCM, HCF, ratio propagation, percentage, average, profit loss, discount, CISI, mensuration, time and work, time and distance, tables and graph जिसे DI बोलते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं, ये जनरल नॉलेज का सिलेबस है जिसमें invention in world, sports, basic computer, history, Indian economic, Indian parliament, Indian polity, famous days and date, book and author, botany, chemistry, geography, physics, zoology, environment, Indian culture. General English में sentence rearrangement, tenses, article, fill in the blanks, comprehension, unseen passage, synonym, antonym, verb, error detection, antonym, subject verb agreement, vocabulary, adverb, grammar और इडियम एंड फ्रेजेस। अब बात करते हैं कंप्यूटर। यहाँ पर कंप्यूटर का आप देख सकते हो जिसमें बेसिक ऑफ कंप्यूटर, इंटरनेट का यूज़, वेबसाइट सर्फिंग की knowledge, MS Office typing, history of computer, uses of computer, computer tools. तो ये इसका सिलेबस होता है। सो, आज की इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना, चैनल पर पहली बार सब्सक्राइब कर देना। जब भी इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन आएगा एक डिटेल में वीडियो बना दूंगा। So thank you guys.